Engineering शब्द का मूल अर्थ होता है किसी चीज़ को संभव बनाना कोई ऐसी चीज़ जो हमें चाहिए, हम उसे सबसे ज्यादा efficient तरीके से बनाएंगे यही engineering है, अगर आप इसे बहुती inefficient तरीके से कर रहे हैं, तो उसे engineering नहीं कहा जा सकता, है न? हम तभी यह कह सकते हैं कि यह engineering का शांदार नमूना है, जब हमारा मन चाहा काम, कम से कम टकराव और कम से कम खपत के साथ हो तो अगर आपका शरीर ऐसा है, कि अगर आप इससे 12 गंटे काम लेते हैं, तो वो अगले 12 गंटे सोता है, इससे 12 गंटे के maintenance की जरूरत पड़ती है नींद maintenance का समय है, है न? अगर आपकी कार ऐसी है, कि अगर आप उसे 15 दिन चलाते हैं, तो अगले 15 दिन वो गराज में होती, फिर तो public transport लेना ज्यादा अच्छा होगा अभी आपके पास ऐसा शरीर है, जिसे हर दिन 10 से 12 गंटे सोना होता है अब ये system efficient नहीं है, इसे ठीक से manage नहीं किया जा रहा शायद इन धन अच्छा नहीं है, शायद आपका engine leak कर रहा है तो क्या सब कुछ शारीरिक है? नहीं शायद medically आपको fit होने का certificate मिल जाए फिर भी अगर आपको 8 से 10 घंटे सोना पड़ रहा है और दुर्भागे से लोग कह रहे हैं, qualified लोग कह रहे हैं कि हर इनसान का 8 से 10 घंटे सोना सामान्य है ये मानव machine के बारे में बिलकुल ही बेहसर समझ है ये धर्ती की सबसे जबरदस्ट machine है, ये इनसानी तंत्र अगर इसे ऐसी हालत में रखा जाए, कि आधे समय इसे maintenance की ज़रूरत पड़ती है तो आप इसे सबसे जबरदस्ट नहीं कह सकते ये बहुत आसान है मैं आपको तीन सरल चीज़े बताऊँगा बस ये तीन चीज़े करें आप देखेंगे कि आपकी नींद का कोटा बहुत कम हो जाएगा बहुत सरल चीज़े बहुत ही ज़्यादा सरल चीज़े जो आप हर दिन बस 10 से 15 मिनिट के लिए करते हैं इनसे आपकी नींद का कोटा काफी हद तक कम हो जाएगा मैं आपको कुछ और दूँगा करने के लिए तीन और चीज़े हैं बहुत सरल चीज़े हैं आप इसे कीजिए आपके भोजन का कोटा अभी के मुकाबले 30 से 40 प्रतिशद रह जाएगा आपका वजन बरकरार रहेगा आप अभी के मुकाबले कहीं ज्यादा काम कर पाएंगे और कम नींद के साथ तो आप किसी चीज़ को इंजिनियर करते हैं ताकि आप उसे ज्यादा एफिशेंटली चला पाएं किसी चीज़ को बिना एफिशेंसी के चलाना है इंजिनियरिंग नहीं कहलाता तो मैं एक माँ हूँ मैं नौकरी करती हूँ मुझे और भी काम होते हैं आप जो भी हैं उससे फर्क नहीं पड़ता आप चाहे जो भी हो ये महतुपूर्ण है आपके काम की प्रवरती चाहे जैसी भी हो आप वो काम इसलिए कर रही है क्योंकि आपको वो काम महतुपूर्ण लगता है अगर आपका काम आपके लिए जरूरी है अगर आपको लगता है कि आपका काम महतुपूर्ण है तो सबसे पहले आपको अपने उपर काम करना होगा. Inner Engineering खुद पर काम करने का एक व्यवस्थित तरीका है. ये काम सिर्फ शरीर, मन या सिर्फ भावनाओं पर नहीं होता, बलकि सभी आयामों पर होता है. अगर आपका शरीर, मन, भावनाओं और उर्जा, ये सभी एक सीध में आकर ठीक से व्यवस्थित हो जाएं, तो ये मशीन काफी एफिशन्टली काम करेगी. तो आपको जितनी नीद की जरूरत पड़ती है, आपको जितने भोजन की जरूरत पड़ती है, शरीर जितने आराम की मांग करता है, उसे काफी हद तक कम किया जा सकता है, और साथ ही, आपके काम की मातरा काफी हद तक बढ़ाई जा सकती है, और उसे ज्यादा एफिशन्ट और एफेक्टिव बनाया जा सकता है. खास तोर पर अगर आप एक माह हैं, तो सिर्फ अपने जीवन को अच्छा बनाना ही आपके जिम्मेदारी नहीं है. आप एक या दो और लोगों के जीवन को, उनके जीवन को भी अच्छा बनाने की जिम्मेदारी ले चुकी हैं. जब आप ऐसी जिम्मेदारी लेने का साहस करती हैं, तो मुझे लगता है कि आपको inner engineering जरूर करनी चाहिए, आपके पास choice नहीं है अगर आप माना होती हैं, तो शायद आप चुन सकती थी, लेकिन अगर आप एक मा हैं, आपके पास choice नहीं है, आपको करनी ही चाहिए झाहिए